मंगलवार को हुए हत्या की सनसनी फैलने के बाद शहर विविध चर्चाओं के घेरे में आ गया था। बुधवार को हत्या की जानकारी मिलते ही वाड़ी पुलिस हरकत में आई और 24 घंटों के भीतर मृतक सुभाष गुलाब बोरकर की हत्या करने वाला खड़गांव आशीर्वाद नगर निवासी आरोपी रोहित बालकराम मालवी उम्र 26 साल को वाड़ी पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
वाड़ी पुलिस के डीपी दस्ते के एपीआई राहुल सावंत, एपीआई कुणाल धुरत, अमलदार तुलसी शुक्ला, प्रमोद गिरी, अजय पाटिल, सोमेश्वर वर्दे, दुर्गादास माकड़े, प्रवीण फालके, राहुल बुटरे, हेमराज बेरड़, प्रमोद सोनोने, सतीश येसंकर, स्वप्निल करंडे ने फुटेज के माध्यम से आरोपी को घर से पकड़ा। पूछताछ में आरोपी रोहित बालकराम मानवी ने कबूली दी कि हफ्ते भर पहले मृतक सुभाष से आरोपी रोहित का विवाद हुआ था, जिसमें रोहित का गुस्सा मन में दबा हुआ था। आरोपी रोहित ने षड्यंत्र रचा और वो खड़गांव लावा की ओर मंगलवार रात करीब 9 बजे मृतक सुभाष की तरफ पहुंचा। आरोपी रोहित को देख मृतक सुभाष गाली गलौज करने लग गया। हालांकि दोनों एक साथ बैठकर हमेशा दारू पीते थे। मृतक अपाहिज होने के कारण वो काठी पास में रखता था। आरोपी रोहित ने उसकी ही काठी उठाई और मृतक पर वार करना शुरू कर दिया। मृतक सुभाष नीचे गिरने पर आरोपी रोहित ने नीचे पड़ा बड़ा पत्थर उठाया और मृतक सुभाष के मुंह पर मारा, उसका हुलिया बिगाड़ दिया। मृतक सुभाष की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस को जानकारी मिलते ही घटनास्थल का पंचनामा किया। वाड़ी पुलिस ने आरोपी रोहित बालकराम मालवी उम्र 26 साल आशीर्वाद नगर खड़गांव निवासी पर भारतीय न्याय संहिता की कलम 103 एक के तहत मामला दर्ज किया है। आगे की जांच डीसीपी लोहित मतानी के मार्गदर्शन में PI Rajesh Tatkare, crime PI Sonu Bapu Deshmukh करे हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।
Or set myself free. I want the best of both worlds, like electric and petrol. I'm a hybrid just like you, and it's high time we met. Introducing the Toyota Urban Cruiser Hyryder, the self-charging hybrid electric SUV.